दोस्तो ओम नमश शिवाय दोस्तो रोजाना अपना राशी फल देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन की बेल को दबा करके सलेक्ट आल कर लें धनूराशी वालो हो जाओ तैयार क्योंकि अब भगवान सूरेदेव के असिरवास से 17 मार्च से 31 मार्च यानि की मार्च महा के इन 15 दिनों के अंदर सोने के रथ पर सवार होगी आपके किस्मत जा दोस्तों सारे दुस्मन जलकर होंगे स्वाहा जा दोस्तों आपको बतना चाहेंगे कि भगवान सूरेदेव के असिरवास से 17 मार्च से 31 मार्च यानि की इन 15 दिनों का जो समय है यह समय आपके लिए बहुती अच्छा समय साबित होने वाला है आपको भगवान सूरेदेव के किरपा से इन 15 दिनों के अंदर बहुत बड़ी खुशकबरी मिलने वाली हैं दोस्तों आपके किस्मत यू कहें सोने के रथ पर सवार होने वाली है क्योंकि भगवान सूरे देव की किरपा से इन पंद्रा दिनों के अंदर सूरे का सुभ योग, कारेशिद्योग, राज योग धन योग जैसे सुभ योग बन रही हैं और साती सात सो भग्यवान योग बन रहा हैं जिसमें आपका भग्य उदय होगा ही होगा आपकी तोई हुई किस्मत जाग उठेगी यूँ कहें आपका भग्य चमक जाएगा अचानक बड़ा उलट फेर हो जाएगा इन पंद्रा दिनों के अंदर वे सब कुछ होगा जो आपने सपने में भी नहीं सोचा होगा और समय अच्छा रहेगा बलवान रहेगा कि आपकी काम्याबी को देख आपकी तरक्की को देख आपके जो भी दुस्मन है वे दुस्मन जलकर स्वाहा हो जाएंगे ये समझ लें मतलब आपके काम्याबी को देख उनसे रहा नहीं जाएगा देखा नहीं जाएगा क्योंकि आप कितने काम्याब होने वाले हैं आपको वे सबकुछ मिलने वाला हैं जिसकी आपने कल्पना भी नहीं की होगी जो आप चाहते थे कि हमारे लिए यह सब कुछ हो हमें इन सुक्सिवदाओं के प्राप्ति हो हमें यह चीज मिले तो दोस्तो अब रोना धोना बंद कर दो और आशू पहुच लो अपने अब वे सब कुछ मिलने वाला हैं जिसके आप ख़कदार हैं जो आप चाहते थे वे सुरज की तरह चमक उठेगा इसलिए सारे काम चोड़कर वीडियो को सबसे पहले देखें पूरा देखें वो भी बिना काटे बिना इसके उपके हुए आज केवन नशीब वाला ही होगा जो यह वीडियो देख पाएगा और वह बहुत पच्छता हैगा जो आज की वीडिय वीडियो को नजर अंदाज करेगा और वीडियो को नहीं देखेगा क्योंकि वीडियो में हम आपको खुसकबरियों के साथ साथ कुछ महत्पपुन साथभधानियों के बारे में बताएंगे जो कि इन 15 दिनों में आपको बरतनी होंगी तभी आपको इन 15 दिनों का पूरा लाब मिल सकता है अन्यता आपको कुछ लाब ने मिलेगा नहीं आपके कुछ हात लगने वाला है तो वीडियो पूरा देखें सुरू सेंतर तक बिना काटे बिना स्किफ के हुए क्योंकि वीडियो को गिरह नक्षत्रों के साब से बनाया गया है गिरह नक्षत्रों में बदलत प्रकार इन पंद्रा दिनों में आपको फल देगा वीडियो में वही बताएंगे तो दोस्तों शुरू सेंट तक पूरा वीडियो देखें बिना काटे बिना स्किप्ट के वह जा दोस्तों वीडियो का किसुरू करें सबसे पहले तो आप लोगों से रिक्वेस्ट करते हैं भ चलिए दोस्तों समय नगावाते हुए बात करते हैं किस प्रकार भगवान सुनेदेव की अश्यम करपासी आपकी राशी वालों के लिए 17 मार्च से 31 मार्च याने कि पंद्रा दिनों का यह समय रहने वाला है चलिए सुरू करते हैं दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि य हैं समय आपके लिए अत्यंत लाब प्रद समय साबिठ होने वाला है आपके ग्रहों में इन दिनों जो परिवर्तन होगा आपके लिए लाब की इस्तिती बना रहे हैं ग्रह परिवर्तन ग्रह नक्षत्रों की इस्तिती पूर्ण रूत से आपके पक्ष में रहने वाली है इ इस सम्बंदी मलकी इन इस समय में आप निवेश सम्बंदी जो भी योजने बना रहे हैं उन पर ध्यान आप केंजरित रखें कहीं भी निवेश करना चाहते हैं अत्यंत लाब प्रद समय हैं लाब मिलेगा आपको इस समय का सदियोप्यों करे बहुत अच्छा समय रहने वाले साथ साथ किसी संतान की भी इंकम होने से घर में खुशी का वातावरन रहेगा इस समय संतान की तरफ से आपको कोई शुक मिल सकता है उनके केरियर संबंदी कोई खुशकबरी आपको मिल सकती है या मैं नोकरी करते हैं तो नोकरी सम्मंदित कोई खुशकबरी आपको मिल सकती है पड़ाई चे सम्मंदित कोई खुशकबरी मिल सकती है आपको संतान प्रक्षे खुशकबरी आपको इस समय में मिलेगी और आपको यह भी बता दें कि इस समय घर परिवार में विवा या फिर सगाई संबंदी मांगलिक कार्णों की रूप रेखा भी बनेगी इस समय और यह वैसा में होगा जब आप अपना नया वाहन या फिर मकान खरी सकते हैं प्रॉपर्टी खरी सकते हैं इसमें भी आपको लाब पहुंच सकता है यह भी एक छाप की पूर्ण हो सकती है और जो पिछले कुछ समय से रुक्वेवे कार्णे थे वे भी आपके पूर्ण होने वाले हैं इस समय में और साथ यसाथ आपको यह भी बता दे की इस समय में आपकी तरकी देख आपको सकलताओं की तरफ जाता देख जो आपके दुस्मन हैं वे भी आपसे जलेंगे लेकिन उन दुस्मनों का कोई भी दुस्पिरवाब आपके उपर नहीं पढ़ने वाला बे जिजग आगे बढ़े हैं और साथ साथ इस समय में आप जितना संभव हो सगे गरीब और जोतमंद लोगों की भी मदद करें जितना आपसे बने कुछ न कुछ तो जरूर करें आप अन धन वस्तर कुछ भी बने जो भी बने और आपको बताना चाहेंगे यह वह समय होगा इस समय आप सब काम योजना बद तरीके से करेंगे और आपको अवश्य सफलता मिलेगी किसी सहारीनिय कार्य की वज़े ज़े समाज में आपका मान संभान मिलेगा कोई ऐसा कार्य आप करेंगे जिससे मान संभान में आपकी बहुत प्रसंसा होगी युवा वर्ग बहुत समय से अपने केरियर को लेकर संगर सरत्थे उन्हें भी कोई बड़ी खुशकबरी प्राप्त हो सकती है नौकरी से संब्द देते हैं पढ़ाई से संब्द देते हैं और साथ साथ जो लोग बिरोजगार हैं उनके लिए भी रोजगार प्राप्ती के कुछ अवसर इनक आने देना है आपको द्रह निश्चे से आपको आगे बढ़ना है सफलता वश्य मिलेगी और आपको बताना चाहेंगे कि इस समय आप अपने कार्रे को जो भी कार्रे करें शीक्रिट अपने तक ही सीमित रखें गुप्त तरीके से ही कोई भी कार्रे करें किसी को इस सामने ज चाते हैं वे करना चाते हैं अन्यता आपको कोई लाब ने मिलेगा समय तो आपके लिए अच्छा हैं लेकिन बिना किसी को कुछ बताए चुपचाप तरीके से शुरू करें इसको मतलब कि किसी को नहीं बताना कि आप यह करने वाले हैं वे करने तो वे आपके सिक्रेट्स ली इस समय में सफलताओं के जंडे गाड़ने वाले हैं और साथी साथ आपको यह भी बता दें हमने पहले भी आपको आगा किया है कि कोई भी कोई भी काम करें आप बहुत मन में सरलता का भाव रखें प्रसंसा का भाव रखें क्रोधित ना हूँ आप अन्यता यही आपके विनास का करण बन जाएगा क्रोधित नहीं होना है वाणी पे मदूरता बनाकर रखनी है सफलता आपको जरूर मिलेगी नहीं तो यह आपका गलत वैवार आपके बने बने कामों को बिगार देता है यही आपकी कमजोरी है इस बात पर आप जरूर ध्यान के अंदरित रखें कि गलत वाणी नहीं बूलनी है आपको और आपको साथे साथ यह भी बताना चाहेंगे कि यदि आप किसी को पैसा देते हैं इस समय तो पैसे का लेन देन करते समय साफ़धानी आपको बरतनी जरूरी है क्या? कि यह निश्चित कर ले कि यह पैसा आपको कब मिलने वाला है वैसे तो कोशिस करें कि आप किसी को पैसा उधार ना ही दे तो अच्छा रहेगा कोई ऐसी मजबूरी पढ़ जाए कि देना पड़े वो अलग बात है लेकिन कोशिस करें कि ना ही दे तो अच्छा रहेगा नियता आपका पैसा फस सकता है बहुत सो समझ कर करें और सबसे बड़ी बात आपको यह है बता दे घर के बड़े बुज़गों की सेवा सम्मंदी कोई भी आप अव हेलना ना करें उनकी सेवा के पड़ती बड़े बज़गों की सेवा का भाब मन में जरूर रखी उनकी अव हेलना ना करें अपने जिद्धी स्विवाब को लचीला बनाए लाब मिलेगा आपको और साथ साथ बताना चाहेंगे प्रेम सम्मंदी बातों को तो दोस्तों एविवाइतों के लिए इस समय मनो अनुकूल रिस्ता आने की भी संभावना है जिससे मन प्रसंद रहेगा प्रेम सम्मंदों में प्रिगरता बनेगी बहुत अच्छा समय रहेगा यदि पती पतनी के बीच कोई नौक जोक चल रही है तो वह अल्प प्रियास से ही दूर हो जाएगे प्रेम सम्मंदों में पुने मधूरता लोटेगी और आपको यह भी बताना चाहेंगे बहुत ज़्यादा डिसिप्लेन होना जीवन साती के साथ कुछ तकरार उत्पन कर सकता है माहूल खुसनुमा बनाने के लिए कुछ मनोरंजन वे उपहार देने सम्मंदी कर्यकरम बनाएं इससे प्रेम सम्मंदों में प्लगड़ता आएगी और दामपत्य जीवन में आपके मदूरता बनी रहेगी और घर परिवार में वे खुसियों का माहूल रहेगा और साती सात आपके केरियर सम्मंदी वेपार बिजने सम्मंदी चर्चाओं पर बात करें तो दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि जो लोग नोकरी करते हैं तो नोकरी पर करते समय उनको कोई साफधानी अबरतनी होंगी कि कोई आपके सहयोगी आपको छटी भी पहुचा सकते हैं इस समय आपका कोई सीक्रेट से लीग करकर इदर-उदर कर सकते हैं जिससे की आपको नीचा देखना पड़े अपमानित होना पड़े तो साफधान आपको रहना है बसरते आप नक्री पेशा व्यक्ति अपने काम में ज़्यादा से दया ध्यान देने की आवश्यक्ता है काम पर ध्यान जादा दें आप किसी के भ्हेकावे में नहीं आना है आपको और आपको बताना चाहेंगे नोक्री संबंदित कारों में भी इस्थरता आएगी इस तमें तरक्की के भी योग आपके लिए बनेंगे समयतियां महत्मपूर्ण है जो लोग शरकारी नोकरी करते हैं यदि वे चाते इस्तान परिवर्तन हो जहां में चाते तो उसमें भी कामया भी मिल सकती है बसकते आपको प्रिय आपके सामने आने वाले हैं इस समय में अत्यांत लाबकरी समय रहेगा आप लोगों के लिए और साथे साथ यह भी बताना चाहेंगे कि जो आपके कार्रे इस थल पर सह कर्मिया कर्मचारी हैं उस पर भरोसा ना करकर सभी गति वीडियों पर पैनी नजर आपको रखनी हैं और निर्णे भी आपको स्वेह मिलेने हैं किसी अनुबवी व्यक्ति का मार्ग दर्सनवे सला आपके लिए इस समय उप्योगी साबित होगी वाहन तता शेयर्स सम्मंदित कार्रों में भी आपको इस समय सफलता मिलने वाली हैं बहुत अच्छा समय हैं करे छेत्र में अपनी वर्तमान गति वीडियों पर आपको ध्य जहान केंदी तर्कना हैं तब ही आपको आपके कार्रेमी सफलता मिल सकती हैं अन्यता आपको कोई सफलता नहीं बैद के और आना प्रिकार की बातों को दिमाख में ना लाएं आप अन्यता जो काम कर रहे हैं वे नहीं बनेगा आपका जो काम करें उसी पर ही धान के अंदिरित करके करें और गलत संगती का आप साथ छोड़ दें जैसे के मैंने पिछले कुछ वीडियो में भी बताया है यदि आपके की गलत संगती है उसका साथ छोड़ना आपके लिए अतियंत महत्मपूर है जबी आप बविश्य में आगे बढ़ सकते हैं गलत खान पान का शेवन करने से आपको बचना है और स्वास संबंदी चर्चाओं पर बात करें तो दोस्तों स्वास तो आपका ठीक रहेगा परंतु बदलते मोसम की वज़े से कोई आपको ऐलर्जी जैसी दिक्कत महसूस हो सकती है इस लाब हो देगा धन्यवाद